हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके सिंह। 67 BPSC के लिए हम लोग Current Affairs की पढ़ाई कर रहे हैं और मैं लेकर आता हूं हैंड रिटन में very very important Current Affairs के क्वेश्चंस। आइए यहां पर देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारत का पहला stealth guided missile destroyer INS Visakhapatnam भारतीय नौसेना में शामिल हुआ है। इसका निर्माण किसने किया है? तो इसका निर्माण जो है ये मंझगांव डॉक शिपयार्ड मुंबई ने किया है। ठीक है, दो बात इसमें इंपॉर्टेंट है। क्या है? सबसे पहला कि ये आईएनएस विशाखापत्तनम इसका नाम है और ये है क्या? तो स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, यानी ये मिसाइल को नष्ट करने वाला है। ठीक है, और ये तैयार किसने किया, इसको बनाया किसने है? तो मंझगांव डॉक शिपयार्ड मुंबई ने बनाया है। ये इतनी बातें इस प्रश्न से रिलेटेड आपको याद रखने हैं। उसके आगे है बहत्तरवां राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किसने जीता है? बहत्तरवां राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार। ठीक है, तो इस पुस्तक पुरस्कार का नाम आपको याद रखना है। कौन है? जेसन मोट। किस पुस्तक के लिए मिला है? तो हेल ऑफ अ बुक के लिए मिला है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है यहाँ से कि बहत्तरवां राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार जेसन मोट किस पुस्तक के लिए मिला है? Hell of a book. अगला क्वेश्चन बनता है, राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह कब से कब तक मनाया गया है? नवजात शिशु सप्ताह जो है वह 15 नवंबर से 21 नवंबर तक मनाया गया है। उसके बाद है 22वें एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 22वां एशियाई तीरंदाजी चैंपियन जो हुआ इसमें भारत ने कुल 7 पदक जीते हैं। इससे आगे यहाँ पर है त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास सिट मैक्स। आपको मैंने कहा था कि Current Affairs में आप टेनिस टूर्नामेंट जितने भी होते हैं सबको कवर करेंगे, अच्छे से याद करेंगे। जो हाल में भारत के साथ, भारत जिस देश के साथ भी नौसैनिक या वायुसेना या थल सेना का युद्ध अभ्यास हुआ है उसको आप जरूर याद कर लेंगे। उसके बाद कुछ नए नए जो सीईओ या फिर अध्यक्ष चेंज हुए हैं वो पढ़ाई कर लेना है।
तो इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन, जैसे कि ब्रांड एम्बेसडर जो हाल या समय में चेंज हुए हैं, नया बने हैं, तो ब्रांड एम्बेसडर को भी ध्यान में रखेंगे। और तो करंट अफेयर्स चल रहा है, नवीन घटनाओं को ध्यान में रखना ही है। तो सिटमैक्स जो है यहाँ पर किस तीन देशों की नौसेना के बीच आयोजित हुआ है? तो सिटमैक्स जो है एस आई टी, ये तीन बात याद रखना है। और एम ई एक्स का होता है मैरीटाइम एक्सरसाइज। तो एस से हो गया सिंगापुर, आई से हो गया इंडिया और टी से हो गया थाईलैंड। तो यही सिट मैक्स का ये क्लू है। मैक्स का होता है मैरीटाइम एक्सरसाइज, यानी यह नौसैनिक अभ्यास है। तो मैरीटाइम एक्सरसाइज का मतलब हुआ नौसैनिक अभ्यास और सिट का मतलब हुआ सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड, ये याद रखिएगा। अगला है वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 का खिताब लगातार पांचवीं बार किसने जीता है? यानी पांचवी, पांच बार वो लगातार प्रथम स्थान पर रहा है। किसमें? स्वच्छता सर्वेक्षण में। तो ये नाम है आपका इंदौर। ये इंदौर जो है इसको पांचवी बार प्रथम पुरस्कार मिला है वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण में। अच्छा, पांच नंबर, पांचवी बार प्रथम तो रहा, तो दूसरे तीसरे स्थान पर कौन रहा है इसको भी देख लीजिए। तो दूसरे स्थान पर क्रमशः सूरत और तीसरे स्थान पर विजयवाड़ा रहा है। सबसे, सबसे स्वच्छ राज्य में किस राज्य की गिनती आई है? छत्तीसगढ़ की। तो छत्तीसगढ़ जो है वह सबसे स्वच्छ राज्य है। आइए आगे लिए चलते हैं। लिखा हुआ है बिटकॉइन को लीगल करेंसी का दर्जा देने वाला पहला देश जो है वो अल सल्वाडोर बन गया है। अल सल्वाडोर जो है ये दक्षिण अमेरिका का देश है, वो बिटकॉइन को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। उसके आगे है हाल ही में जारी स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो हाल ही में जारी स्वच्छता सर्वेक्षण में बिहार को तेरहवां स्थान मिला है। राज्यों के क्रम में बिहार का स्थान बारहवां है, ये याद रखिएगा। और स्वच्छता सर्वेक्षण में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तेरहवां मिला है। जब तेलंगाना नया राज्य बना था और जम्मू कश्मीर एक राज्य का दर्जा था, तब जो बिहार था राज्यों के क्रम में क्षेत्रफल के हिसाब से तेरहवां स्थान था। लेकिन जब जम्मू कश्मीर भारत में विलय होने के बाद उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, तब क्या हो गया? बिहार का स्थान बारहवां हो गया। तो स्वच्छता सर्वेक्षण में अभी क्या है? तेरहवां स्थान है। याद हो जाने के दृष्टिकोण से मैंने ये जानकारी आपको दिया है। आइए इसके आगे बात करें तो गंगा के किनारे एक लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 के अनुसार प्रथम स्थान पर बनारस है। गंगा के किनारे एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में स्वच्छता में सबसे प्रथम स्थान पर कौन है? बनारस है। दूसरे स्थान पर अपना मुंगेर है और तीसरे स्थान पर क्या है? पटना है। पटना को मिल गया, ये बहुत बड़ी बात है। दस लाख से अधिक आबादी वाले शहर में पटना का स्थान जो है चवालीसवां है। एक लाख से अधिक वाले स्थान में पटना का तीसरा स्थान है, लेकिन दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पटना का स्थान कहाँ है? चवालीसवां है, यानी अंडर फोर्टी से भी बाहर है। चलिए, हाल ही में सूडान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो अब्दुल्ला हमदोक। इस प्रकार का भी प्रश्न बीपीएससी सिक्सटी फोर्थ या सिक्सटी फिफ्थ में पूछा है। हाल में जो प्रधानमंत्री छोटे छोटे देश के बदले हुए थे, तो मुझे ये याद नहीं कि किस देश का उस समय पूछा गया था, लेकिन पूछा गया था, इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है कि हाल ही में सूडान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं। तो अब्दुल्ला हमदोक जो है सूडान के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये याद रखिएगा। भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क, पॉलिनेटर का मतलब होता है परागकण, पॉलिनेटर मतलब हुआ परागकण, तो पॉलिनेटर पार्क यानी परागकण वाला पार्क कहाँ खोला गया है? तो ये उत्तराखंड के नैनीताल में ये खोला गया है। यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको उत्तराखंड का नैनीताल, तो ये नैनीताल में है पॉलिनेटर पार्क यानी परागकण पार्क। उसके बाद मैं बात करूं तो यहाँ पर है सैटेलाइट फोन से लैस होने वाले भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये काजीरंगा, मानस काज असम, एक ट्रिक मैंने पीछे आपको बताया है, तो वो भी ट्रिक आप देख सकते हैं। विभिन्न प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य से रिलेटेड चौदह प्रमुख ट्रिक, मतलब वन्य जीव अभ्यारण्य को एक ट्रिक में मैंने लिया है। वो ट्रिक है आपके पीछे एक वीडियो में दिया हुआ है, तो वहां से आप देखेंगे तो आपको ट्रिक जो है, ट्रिक के माध्यम से जो वन्य जीव अभ्यारण्य याद करने में बहुत सुविधा होगी और एक बार में आपको चौदह के चौदह इंपॉर्टेंट वन्य जीव अभ्यारण्य कंठस्थ हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। ठीक है, वो शुरुआत इस प्रकार से है। गुजरात में गिरे नल, दूध पी जिम चल, केरल यार, मध्य में कान्हा रण के राजा, मानस काज असम, नंदन उड़ीस को बंदी करना, जाके दचीग्राम। ये एक एक शब्द जो है एक एक अभ्यारण्य को दर्शाता है। मैं शुरू के एक दो बात बता देता हूं। मैंने कहा कि गुजरात में गिरे नल, यानी गुजरात में गिर वन और नल सरोवर है। गुजरात में गिरे नल, गिरे मतलब गिर वन और नल मतलब नल सरोवर। दूध पी यानी दूध पी, दूधवा यूपी, दूध पी मतलब दूधवा यूपी, दुधवा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? यूपी में। जीमचल, उत्तराखंड को पहले उत्तरांचल नाम था, ठीक है, उत्तरांचल उत्तराखंड को बोलते हैं। तो जीमचल, जिम कॉर्बेट कहाँ पर है? उत्तरांचल में, उत्तराखंड में। जिम कॉर्बेट का नया नाम बदल कर भी रखा गया है। क्या नाम रखा गया है आपको कमेंट में बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। और एक क्लू दे देता हूं, भारत की सबसे लंबी नदी के नाम पर उसका नाम रखा गया है। आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताएंगे। तो इस प्रकार से आज के करंट अफेयर्स सेक्शन में मैंने आपको इतना दे दिया है और आप इसको रिवीजन करते रहेंगे। और यदि मेरे इस करंट अफेयर्स का पीडीएफ चाहिए तो पाँच सात वीडियो जब मैं बना दूंगा, पाँच सात पेज का एक पीडीएफ बनाकर आपको उपलब्ध कराऊंगा। जिस दिन मेरे इसमें पीडीएफ रहेगा तो उस दिन मैं ऊपर में कवर पर एक पीडीएफ का इमेज दे दूंगा, आप समझ जाइएगा कि इस दिन पीडीएफ आया है, तो आप आसानी से उसको अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।